इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lipi EZ 20 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल उच्च कोलेस्ट्रॉल के इलाज के लिए किया जाता है। यह दो दवाओं का एक संयोजन है जो खराब कोलेस्ट्रॉल, एलडीएल और ट्राइग्लिसराइड्स वसा के स्तर को कम करता है। Lipi EZ 20 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। आपको इसे नियमित रूप से अपने चिकित्सक द्वारा निर्धारित समय के अनुसार समान अंतराल पर लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। उपचार की खुराक और अवधि इस बात पर निर्भर करेगी कि आपका इलाज किस लिए किया जा रहा है। जब तक आप बेहतर महसूस न करें तब तक इसे लेना बंद न करें जब तक कि आप पूरा कोर्स पूरा नहीं कर लेते। आप अपनी जीवनशैली में कुछ बदलाव करके इस दवा को बेहतर ढंग से काम करने में मदद कर सकते हैं, जैसे सक्रिय रहना, धूम्रपान बंद करना, स्वस्थ कम वसा वाला आहार खाना और नियमित रूप से व्यायाम करना। मतली, पेट दर्द, कब्ज और मांसपेशियों में दर्द इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या ये आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक चलते हैं। अगर आपको त्वचा या आंखों का पीलापन, असामान्य रूप से गहरा मूत्र या गहरे रंग का मल दिखाई दे तो अपने डॉक्टर को बताएं, क्योंकि यह लीवर खराब होने के लक्षण हो सकते हैं। यह दवा लेते समय आपसे ब्लड शुगर लेवल और लीवर फंक्शन की नियमित निगरानी के लिए कहा जा सकता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किडनी या लीवर की कोई समस्या है या उच्च रक्तचाप है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।